Hey guys, welcome back to Invest Mindset. दोस्तों, आज हम ये सीखेंगे कि warren Buffett किसी अच्छे growth stock को डिटेल में analyse करते कैसे और उनकी एग्जैक्ट स्टॉक पिकिंग स्ट्रेटेजी क्या है। क्योंकि आप में से बहुत लोग मुझे कहते हैं कि सर, बहुत सारे यूट्यूबर्स और stock market के गुरु हमें एक पाँच मिनट की वीडियो में ही पाँच multibagger stocks के नाम दे देते, लेकिन हमें उतना कॉन्फिडेंस मिलता नहीं कि हम उसमें एक अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट कर सके। इसीलिए मेरे हिसाब से आप stock market से बहुत अच्छी वेल्थ तब बिल्ड कर पाओगे जब आप पाँच साल में अपनी सेविंग्स को किसी एक बहुत ही ब्रिलियंट कंपनी में इन्वेस्ट करते हो पूरी रिसर्च के साथ। लेकिन मेजोरिटी लोग इसका उल्टा करते हैं, वो एक साल में ही पाँच कंपनी या उससे ज़्यादा कंपनीज में इन्वेस्ट कर लेते बिना कोई रिसर्च के और फिर उसे कभी भी सेल कर देते, और इसीलिए वेल्थ क्रिएट करना तो दूर, लोग अच्छा प्रॉफिट भी नहीं कमा पाते। Warren Buffett ने पिछले दस सालों में सिर्फ एक कंपनी में इन्वेस्ट किया है, जिसके ऊपर मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया था। लेकिन किसी भी कंपनी के ग्रेटनेस को समझने के लिए हमें उसे थोड़ा डिटेल में analyse करना होगा, जिससे ऑटोमेटिकली आपका इन्वेस्टिंग में कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। तो इसीलिए आज हम एक चेकलिस्ट यूज़ करेंगे जो एक बहुत ही ब्रिलियंट बुक से आती है, जिसका नाम है common stocks and uncommon profits, जिसे philip fisher ने सत्तर साल पहले लिखी थी। लेकिन आज भी ये एक बहुत ही वैल्यूबल बुक है। इसके अंदर हाई क्वालिटी growth stocks को ढूँढने की बहुत सारी टाइमलेस एडवाइस है। इसका अंदाज़ा आपको वीडियो के एंड होने से पहले खुद ही मिल जाएगा। तो इसीलिए अगर आप अपनी इन्वेस्टिंग की नॉलेज को इम्प्रूव करना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। ये एक वीडियो आपके लिए बहुत ही वैल्यूबल होने वाला है, इस बात की मेरी गारंटी है। और दोस्तों, बहुत लोग मुझे पूछते कि वो इंडिया से यूएस stocks में इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, तो मैं वेस्टेड ऐप के जरिए यूएस stocks में इन्वेस्ट करता हूँ, जिससे ये इंटरनेशनल स्टॉक इन्वेस्टिंग का पूरा प्रोसेस काफ़ी ईजी हो जाता है। और फिलहाल as a new year bonus आपको इनकी तरफ से टेन डॉलर गिफ्ट मिलेगा अपने वेस्टेड अकाउंट में, जब आप नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक से साइन अप करके उसमें फंड्स ट्रांसफर करोगे इन्वेस्ट करने के लिए। तो दोस्तों, Warren Buffett ने नाइनटीन एटीज़ में अपने शेयर होल्डर्स से कहा था कि उनकी स्ट्रेटेजी 85% बेंजामिन ग्राहम से इंस्पायर्ड है और 15% इस बुक के ऑथर philip fisher से। लेकिन फिर 1994 में Warren Buffett के ऊपर एक बुक लिखी गई थी जिसका नाम था द Warren Buffett वे। अब इसमें ऑथर ने यह कहा था कि अब Warren Buffett की स्ट्रेटेजी 50-50 है और इस बात से Warren Buffett ने भी अग्री किया था। लेकिन अब अगर आप Warren Buffett का पोर्टफोलियो और उनकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को क्लोजली फॉलो करोगे तो मेरे हिसाब से Warren Buffett का अप्रोच 85% philip fisher जैसा है और सिर्फ 15% ग्राहम जैसा। तो इसी बुक में उन्होंने एक 15 क्वेश्चन की चेकलिस्ट बनाई है जिसके आंसर ढूंढते ढूंढते आपको कंपनी की क्वालिटी का अंदाज़ा हो जाएगा। अब दोस्तों, ये एक स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो इसीलिए आज मैं आप लोगों को ये चेकलिस्ट एक्सप्लेन करूंगा एप्पल कंपनी के एग्जांपल के साथ, और इसी चेकलिस्ट को आप अपने stocks में भी अप्लाई कर सकते हो कि आपने जो कंपनीज में इन्वेस्ट किया है वो कैसी है। क्योंकि अगर कोई ग्रेट कंपनी है तो उनके लिए मेजॉरिटी क्वेश्चंस में ग्रीन टिक होगा। तो आपके पोर्टफोलियो में जिस कंपनी में आपने सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट किया है आप उसे इस लिस्ट से चेक कर सकते हो कि कितने क्वेश्चंस में उसे ग्रीन टिक मिलता है।
तो सबसे पहला क्वेश्चन है, does the company have sufficient market potential to increase in future? इसका मतलब यह है कि आपको ऐसी कंपनी ढूंढनी है जिसके पास growth का स्कोप हो, मतलब उस मार्केट में पोटेंशियल होना चाहिए growth का। अब ये एक बहुत ही बेसिक और फंडामेंटल क्वेश्चन है क्योंकि कंपनी का share प्राइस कंपनी की एक्चुअल growth से बढ़ता है। तो अगर हम एप्पल कंपनी की बात करें तो हम सबको पता है कि ये company mobile phones, computer, watch, AirPods और ऐसी टेक्नोलॉजी के प्रोडक्ट्स बनाती है जो हमारी जनरेशन से शुरू हुआ है। अभी भी सभी लोग मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं करते। बहुत सारी कंट्रीज़ में चार लोगों की फैमिली में से सिर्फ एक या दो लोग मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं और इनके दूसरे प्रोडक्ट्स भी है जो बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं। तो इस कंपनी में growth का पोटेंशियल अभी भी बहुत है, तो यहाँ पे इसे ग्रीन टिक मिलता है। फिर दूसरा question, does the management have a determination to continue to develop new products? अब इसका मतलब ये है कि क्या कंपनी का मैनेजमेंट न्यू प्रोडक्ट्स को डेवलप करने के लिए रेडी रहता है जब उनके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स को ऑलरेडी सब लोग यूज़ करने लगे। अब दोस्तों, एप्पल कंपनी ओरिजिनली एक कंप्यूटर मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी थी। फिर 1993 में इन्होंने आईपैड बनाया, फिर 2001 में ये आईपॉड बनाने लगी और फिर 2007 में इन्होंने आईफोन लॉन्च किया। और अभी ये कंपनी और भी बहुत सारे न्यू प्रोडक्ट्स लॉन्च करती रहती है, तो यहाँ पे भी इसे ग्रीन टिक मिलता है। फिर तीसरा question, how effective are the company's R and D efforts in relation to its size? अब ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन का मतलब ये नहीं है कि कौन सी कंपनी ज़्यादा पैसा स्पेंड करती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। इसका मतलब ये है कि कंपनी का जो आर एन डी एक्सपेंस है वो कितना इफेक्टिव है उसके साइज के मुकाबले। तो अगर हम यूएस की पांच बड़ी कंपनीज को देखेंगे तो Facebook अपने सेल्स का 21% स्पेंड करती है आर एन डी पे, गूगल 16%, माइक्रोसॉफ्ट 14%, अमेजॉन 11% और सबसे लास्ट में है एप्पल जो सिर्फ 7% आर एन डी पे स्पेंड करती है। अब दोस्तों, आर एन डी पे कम स्पेंड करना बहुत अच्छी बात नहीं होती है क्योंकि टेक्नोलॉजी सेक्टर में कंपनी को नए नए प्रोडक्ट्स डेवलप करते रहने पड़ते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप किसी से भी पूछोगे कि इन पांच कंपनी में से कौन सी कंपनी ज़्यादा न्यू प्रोडक्ट्स लेके आती है तो सबका आंसर एप्पल होगा। और अगर आप एक सिंपल सा गूगल सर्च भी करोगे तो सारे आर्टिकल्स में आपको टॉप पे एप्पल दिखेगी। तो सबसे कम आर एन डी एक्सपेंस करने के बाद भी ये यहाँ पे टॉप पे कैसे है? तो दोस्तों, इसका आंसर ये है कि एप्पल एक बहुत ही सिंपल और स्मार्ट स्ट्रेटेजी यूज़ करती है। वो इन्वेंशन पे कम और इनोवेशन पे ज़्यादा फोकस करती है। इन्वेंशन का मतलब ये होता है कि आप कोई एकदम न्यू प्रोडक्ट या टेक्नोलॉजी मार्केट में लेके आते हो, और इनोवेशन का मतलब कि आप कोई एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी को थोड़ा बेटर बनाते हो, उसमें कुछ नई चीज़ें ऐड करके। जैसे एक्चुअली में कंप्यूटर को मार्केट में सबसे पहले आईबीएम लेके आई थी, फिर जेरोक्स कंपनी ने एक डिस्प्ले वाला कंप्यूटर इन्वेंट किया जो एक बहुत ही बड़ी इन्वेंशन थी। फिर स्टीव जॉब्स ने एक बार जेरोक्स के हेडक्वार्टर में विजिट किया जहां उन्होंने ये कंप्यूटर को देखा और उसके बाद जो हुआ वो हिस्ट्री है। या फिर मोबाइल फ़ोन को लॉन्च मोटोरोला कंपनी ने किया 1990s में और एप्पल ने 2007 में अपना पहला फ़ोन लॉन्च किया। तो दूसरी कंपनीज इन्वेंशन करती है, बहुत सारे पैसे खर्चे करती है, लेकिन उनका आज कोई अता पता नहीं है। एप्पल बस एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को इम्प्रूव करके लाती है और अच्छा प्रॉफिट कमाती है।
और इसीलिए इनके आर एन डी एक्सपेंस सबसे कम है और सबसे इफेक्टिव। फिर चौथा question, does the company have an above average sales organisation? मतलब कंपनी का सेल्स डिपार्टमेंट बाकी कंपनीज के सेल्स डिपार्टमेंट से कितना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि दोस्तों बिजनेस में सबसे इंपॉर्टेंट सेल्स डिपार्टमेंट होता है। फिर चाहे आप कितने भी अच्छे प्रोडक्ट्स बना लो, अगर एक अच्छा मार्केटिंग डिपार्टमेंट नहीं होगा तो कंपनी फ्लॉप हो सकती है। तो एप्पल के लिए हमें ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एप्पल की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी दुनिया की one of the best marketing strategy मानी जाती है। बिजनेस स्कूल्स में इनकी केस स्टडी सिखाई जाती है और इसके ऊपर तो आपको यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोस मिल जाएंगे, क्योंकि इनके एड्स में आपको कोई भी टीवी के स्टार्स नहीं दिखेंगे जिनको ये करोड़ों या मिलियंस में पे करते हो, ना कोई फालतू जोक्स, ना कोई क्लिक बेट, फिर भी इनकी मार्केटिंग सक्सेसफुल होती है। तो ये डेफिनेटली एक अबव एवरेज सेल्स ऑर्गेनाइजेशन है। फिर does the company have a worthwhile profit margin? क्योंकि दोस्तों जब हम stocks में इन्वेस्ट करते तो बहुत लोग हमेशा ये सोचते कि फिलहाल गवर्नमेंट अच्छी नहीं है, मार्केट कंडीशन बुरे है, इंटरेस्ट रेट लो है या कंट्री के हालात बराबर नहीं है। लेकिन एक्चुअली में ये सब क्वेश्चंस इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन कितना अच्छा है, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी कोई जेनेरिक चीज़ें सेल करती है और उनको डिस्काउंट देना पड़ता है तब जाके उनका सेल्स होता है। लेकिन अगर हम एप्पल कंपनी की बात करें तो इन्वेस्टोपीडिया के हिसाब से एक आईफोन को मैन्युफैक्चर करने का कॉस्ट सिर्फ थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होता है, जिसे वो एट्टी नाइन्टी थाउजेंड या वन लाख रुपीज़ तक सेल करते हैं। और इसीलिए इनका प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसके अलावा कंपनी के सिर्फ रिसर्च एंड डेवलपमेंट और मार्केटिंग कॉस्ट होते हैं, जिसको हमने पहले ही डिस्कस किया कि एप्पल उसे कैसे कंट्रोल करती है। तो इस कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन हम वेस्टेड की मोबाइल ऐप से चेक कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको यूएस stocks में इन्वेस्ट करना है तो ये भी आप वेस्टेड की मोबाइल ऐप से इन्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ आप बिना कोई ब्रोकरेज या एनुअल मेंटेनेंस फी के साथ यूएस इन्वेस्टिंग कर सकते हो। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाके इसे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एप्पल का ग्रॉस मार्जिन 38 से 40% के बीच रहता है, जबकि सैमसंग, शाओमी और दूसरे फ़ोन ब्रांड्स का ग्रॉस मार्जिन 15, 18 या 20% के नीचे ही रहता है। और इसीलिए एप्पल का प्रॉफिट share सबसे ज़्यादा है। इसको हम इलेवेंथ क्वेश्चन के टाइम पे थोड़ा डिटेल में analyse करेंगे। फिर what is the company doing to maintain और इम्प्रूव इट्स प्रॉफिट मार्जिन? तो यहाँ पे कंपनी की कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटेजी काम आती है, क्योंकि कोई भी कंपनी जब मार्केट के एवरेज से थोड़ा सा भी ज़्यादा प्रॉफिट कमाती है तो कंपटीशन बहुत ही तेजी से पीछे पड़ता है, जिससे कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन गिरना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऐसा हुआ ही नहीं है, एप्पल का प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता ही जा रहा है। तो इसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो में डिस्कशन करेंगे जहां हम एप्पल के मोड को स्टडी करेंगे। फिर next question, does the company have outstanding labour and personnel relation? मतलब कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रीट कैसे करती है। तो अगर आप एप्पल का ग्लास डोर में रिव्यू देखोगे तो ये 4 स्टार के ऊपर है। अब दोस्तों ये एक वेबसाइट है जहां अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हो तो उसको रेटिंग दे सकते हो कि आप उस कंपनी में जॉब करके कितना हैप्पी हो।
तो अगर हम ये गूगल करते कि best place to work in the world, तो बेस्ट में से बेस्ट कंपनीज की रेटिंग 4.6, 4.5 से शुरू होती है। तो एप्पल की ये 4.4 की रेटिंग एक बहुत ही अच्छी है। तो हम सबको पता है कि ये टेक कंपनीज जैसे गूगल, एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब कंपनीज अपने एम्प्लॉयज़ को कितनी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है। फिर does the company have outstanding executive relations, मतलब कंपनी के टॉप मैनेजमेंट जैसे सीईओ, सीएफओ, ये सब का कंपनी के साथ रिलेशन कैसा है। अब दोस्तों टिम कुक और स्टीव जॉब्स बहुत पहले से फ्रेंड्स थे। स्टीव जॉब्स ने अपने रहते हुए टिम कुक को कंपनी का सीओओ बनाया था, क्योंकि उनके अंदर वैसा पैशन था कंपनी को ग्रो करने के लिए और अच्छे स्किल्स भी थे। क्योंकि ठीक 10 साल पहले यानी 2011 में जब स्टीव जॉब्स की डेथ हुई थी, तब किसी ने सपने में भी सोचा नहीं होगा कि एप्पल आज दुनिया की सबसे वैल्यूएबल कंपनी होगी। लेकिन स्टीव जॉब्स ने रिटायर होने से पहले टिम कुक को खुद सीईओ बनाया था, क्योंकि उनको पता था कि टिम कुक एप्पल को लेके कितना पैशनेट है। फिर next question, does the company have depth to its management? अब इसका मतलब ये है कि क्या कंपनी के पास अपने मैनेजमेंट में हर लेवल पे अच्छे लोग हैं, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी सिर्फ एक आदमी की वजह से चल रही है और उसी पे सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, जैसे टेस्ला का इलॉन मस्क या रिलायंस का मुकेश अंबानी। क्योंकि हम stocks में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें नहीं पता कि कब किस टाइम पे किसको क्या हो जाए या किसके दिमाग में क्या आ जाए। क्योंकि फिर इससे होगा ये कि जब ये स्टार प्लेयर्स कंपनी को छोड़ के जाते तो कंपनी का परफॉर्मेंस गिर सकता है, जिससे अल्टीमेटली कंपनी का share प्राइस बुरी तरह नीचे जा सकता है। क्योंकि फिर मार्केट अचानक से फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा नेगेटिव होता है उस कंपनी को लेके। जैसे इमेजिन करो आप टेस्ला और एप्पल इन दोनों कंपनी में एक एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो 10 साल के लिए, और बस आपके इन्वेस्ट करने के कुछ महीने बाद ही ये दोनों कंपनी के सीईओ यानी इलॉन मस्क और टिम कुक रिजाइन कर देते। तो कौन सी कंपनी का share प्राइस आपको शॉर्ट टर्म में ज़्यादा टेंशन देगा और लॉन्ग टर्म में भी कौन सी कंपनी आपको ज़्यादा खतरे में लगती है? ये दोनों क्वेश्चन का आंसर टेस्ला होगा। फिर next question, how good are companies cost analysis and accounting control? मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंपनी अच्छा प्रॉफिट तो कमा रही है लेकिन अपने कॉस्ट को कंट्रोल नहीं कर रही है। तो इसके लिए आपको कंपनी की एनुअल रिपोर्ट्स रीड करनी होगी, जिससे आपको पता चलेगा कि कंपनीज कैसे अपने एक्सपेंसेस कंट्रोल करती है और अपने कैश को कहाँ यूज़ करती है। एप्पल ने इसे काफ़ी ब्रिलियंटली मैनेज किया है क्योंकि उन्होंने अपने एक्स्ट्रा कैश को एकदम कंजर्वेटिवली यूज़ किया है, जैसे अच्छी कंपनीज को खरीदने के लिए या growth के लिए। और जब ऐसा पॉसिबल नहीं था तो उन्होंने बायबैक्स किए, यानी खुद के shares को बाय किया है। और अगर ऐसा भी पॉसिबल नहीं रहा तो फिर इन्होंने चुपचाप डिविडेंड्स पे किए। तो इससे क्लियरली पता चलता है कि ये कंपनी अपने शेयर होल्डर्स की वेल्थ को मैक्सिमाइज करने पे फोकस्ड है, और यही one of the main reason था जिसकी वजह से Warren Buffett ने बाकी सारी टेक कंपनीज के मुकाबले इसमें इन्वेस्ट किया। फिर next question, are there other indicators as to how outstanding the company may be relative to its competitors? तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ब्लैक लाइन एप्पल की है। मोबाइल फोन मार्केट में इनके पास 15% से भी कम का मार्केट share है। मतलब पूरी दुनिया में हर 100 मोबाइल फोन्स में से सिर्फ 14 या 15 फोन एप्पल के सेल होते हैं। तो इसमें सैमसंग और शाओमी इनको क्लोज कंपटीशन देती है।
लेकिन एप्पल का रेवेन्यू share 40 परसेंट है, क्योंकि ये सिर्फ महंगे फ़ोन सेल करती है। आप कोई एप्पल का ऐसा वाला फ़ोन नहीं देखोगे। और इनके सारे महंगे फ़ोन्स में इनका प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत बड़ा होता है और इसीलिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 50-60 परसेंट के भी ऊपर है, क्योंकि इनके फ़ोन को मैन्युफैक्चर करने का कॉस्ट बहुत ही कम है, जैसा हमने पहले डिस्कस किया। और इसीलिए पूरी मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री का 75% प्रॉफिट ये एक कंपनी लेके जाती है। फिर next question, does the company have a short range और a long range outlook in regards to profit? अब ये एक बहुत ही ट्रिकी और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बहुत ही कम लोगों को समझ आता है। इसका मतलब ये है कि कंपनी अपने प्रॉफिट के बारे में शॉर्ट टर्म सोचती है या लॉन्ग टर्म, क्योंकि अगर कोई कंपनी आज के प्रॉफिट के बारे में सोचेगी तो चांसेस है कि उसका फ्यूचर लॉन्ग टर्म में रिस्की हो सकता है, और अगर कोई कंपनी लॉन्ग टर्म के प्रॉफिट के बारे में सोचेगी तो आज शायद उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा। तो ये एक बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन है। तो इस सिचुएशन में कंपनी का एक लंबा ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, मतलब पास्ट में जैसे पाँच या दस साल पहले कंपनी ने लॉन्ग टर्म सोचा था जिसकी वजह से आज उनको ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, और अभी वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉफिट्स कमाते हुए और दस बीस साल के बारे में सोच रही है। मतलब आपको ऐसी कंपनीज पिक करना चाहिए जो हमेशा लॉन्ग टर्म सोचती हो। तो मैनेजमेंट का ट्रैक रिकॉर्ड और उनकी थिंकिंग से आपको आइडिया मिल जाएगा कि वो कितना एम्बिशियस है और वो कितना लॉन्ग टर्म सोचता है। जैसे अगर रॉकी आज एक कंफर्टेबल लाइफ जी रहा है तो वो इसीलिए है क्योंकि उसने 10 साल पहले इन्वेस्टिंग सीखी और अपनी छोटी-छोटी सेविंग्स को लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किया, और फिर आज रॉकी कंफर्टेबल लाइफ जीते हुए और ज़्यादा लॉन्ग टर्म सोचता है और इन्वेस्ट करता है और अपनी नॉलेज को और ज़्यादा इंप्रूव करता है। तो यहाँ पे आपको रॉकी के बोलने की ज़रूरत नहीं है कि वो फ्यूचर में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होगा। आपको उसके ट्रैक रिकॉर्ड से ही पता चल जाना चाहिए कि उसकी थिंकिंग प्रोसेस कैसी है, वो कितना एम्बिशियस है और वो लॉन्ग टर्म सोचता है या शॉर्ट टर्म। तो इसके लिए जब आप कंपनी की हर साल की एनुअल रिपोर्ट्स रीड करोगे तो आपको फीलिंग आ जाएगी कि वो कंपनी किस चीज़ में ज़्यादा फोकस्ड रहती है। एप्पल आज पूरी दुनिया की सबसे वैल्यूएबल और बड़ी कंपनी है, तो ये शॉर्ट टर्म थिंकिंग से नहीं बनी है। ये अपने हर प्रोजेक्ट पे सालों लगा देती है रिसर्च करने पे, फिर उसे लॉन्च करती है। फिर next question, will growth require any financing that will dilute existing share holders? तो ये भी हम स्टॉक इन्वेस्टर्स के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिस पे बहुत ही कम लोग फोकस करते हैं। अब इसका मतलब ये है कि जब कंपनी को फ्यूचर growth के लिए ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होगी तो क्या उन्हें ज़्यादा shares इशू करने पड़ेंगे? क्योंकि अच्छी कंपनीज हमेशा अपने खुद के कैश रिजर्व से अपने growth को फंड करती है, वरना बाकी कंपनीज को अपनी ओनरशिप डिल्यूट करनी पड़ती है, मतलब ज़्यादा stocks इशू करने पड़ते हैं या लोन लेना पड़ता है। तो ये दोनों जनरली एक अच्छा सिग्नल नहीं होता है, क्योंकि ज़्यादा लोन लेने से कंपनी रिस्की होती है, कंपनी के बैंकरप्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और एनालिस्ट यूजुअली ऐसी कंपनीज को कम वैल्यूएशन देते हैं, और ज़्यादा stocks इशू करने से कंपनी के share होल्डर्स बढ़ जाते हैं। तो इससे होगा ये कि कंपनी के एग्जिस्टिंग share होल्डर्स जिन्होंने पहले ही shares खरीद रखे थे तो उनका कंपनी का ओनरशिप स्टेक कम हो जाता है। तो अगर कोई कंपनी फ्यूचर में ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा पाती तो अल्टीमेटली कंपनी का share प्राइस नीचे जाएगा।
तो यहाँ पे एप्पल कंपनी ज़्यादा shares इशू नहीं कर रही है, बल्कि और उल्टा ये shares बायबैक कर रही है। मतलब कंपनी के पास जो एक्स्ट्रा कैश है, कंपनी उससे अपने खुद के ही shares परचेज कर रही है, जिससे इनकी बैलेंस शीट से इक्विटी पोर्शन कम हो रहा है। तो ये इनके इन्वेस्टर्स के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इससे हो गया ये कि मार्केट में कंपनी के एग्जिस्टिंग share होल्डर्स कम हो जाएंगे, तो फ्यूचर में जब कंपनी प्रॉफिट कमाएगी तो वो कम share होल्डर्स में बटेगा और डिविडेंड्स भी कम share होल्डर्स को देना पड़ेगा। तो इससे अर्निंग्स पर share और डिविडेंड पर share ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा, जिससे अल्टीमेटली इनका share प्राइस स्पीड में ऊपर जा रहा है। तो एप्पल ये share बायबैक्स 2017 से करती आ रही है और उन्होंने अपनी एनुअल रिपोर्ट्स में काफ़ी बार मेंशन किया है कि वो 2026 तक अपने 3 से 4% तक के shares बायबैक कर लेगी और इसके साथ में वो हर साल 10% के रेट से अपने डिविडेंड्स भी इंक्रीज करती रहेगी। फिर next question, does the company talk freely to investors about its affairs? अब इसका मतलब काफ़ी सिंपल है। कंपनी जब सक्सेस अचीव करती है तो उसे कितना फ्रीली अपने इन्वेस्टर्स को बताती है और जब किसी चीज़ में फेल होती है तो उसे कितना फ्रीली अपने इन्वेस्टर्स को बताती है या छुपा देती है। तो ये चीज़ भी कंपनी की रिपोर्ट्स पढ़ते समय आपको समझ आएगी। मैनेजमेंट एनालिसिस के ऊपर हम एक अलग वीडियो में एकदम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, तो आपको इसका भी एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा। फिर last question, does the company have a management of unquestionable integrity? अब दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर किसी भी कंपनी में इसका आंसर नो आता है तो आपको आगे बढ़ना ही नहीं चाहिए और कंपनी चाहे कितनी भी अच्छी हो उसे छोड़ देना चाहिए, क्योंकि अगर मैनेजमेंट फ्रॉड है तो चाहे आप दुनिया के कितने भी अच्छे एनालिस्ट क्यों ना रहो, कंपनी अपने अकाउंट्स को मैनिपुलेट कर सकती है और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसीलिए philip fisher ने अपने एक्सपीरियंस से एक सिंपल क्वेश्चन फॉर्म किया है कि अगर कंपनी के मैनेजमेंट के कैरेक्टर पे आपको डाउट है तो आप प्रॉब्लम में फंस सकते हो। और एप्पल कंपनी भी अपने 40-50 साल की हिस्ट्री में आज तक कभी किसी सीरियस केस में फंसी नहीं है और इसीलिए warren Buffett ने इस कंपनी में यूं ही इन्वेस्ट नहीं किया है। इस कंपनी ने इस चेकलिस्ट के सारे क्राइटेरिया फुलफिल किए जो होना बहुत ही रेयर है। और दोस्तों Warren Buffett को यह कंपनी एकदम सस्ते वैल्यूएशन पे भी मिली थी, तो इसीलिए अगर आपको कोई ऐसी कंपनी मिलती है अच्छे वैल्यूएशन पे जो इन क्वेश्चंस में से मैक्सिमम क्वेश्चन में भी राइट होती है, तो आप उसमें कॉन्फिडेंटली एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हो और चांसेस है कि वो एक कंपनी आपकी अमीर बनने की जर्नी में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने जरूर मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई ऐसे वैल्यूएबल वीडियोस मिस ना हो जाए। यूएस stocks में इन्वेस्ट करने के लिए वेस्टेड की मोबाइल ऐप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि क्या आप कोई ऐसी कंपनी जानते हो जो ये सारे क्राइटेरियाज फुलफिल करती है। नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.